स्क्रीन पर एक खबर देखिए, ये खबर थोड़ा हड़कंप मचाने वाली है और आरोप लगाने वाला एक ब्रिटिश एक्टर है। टाइम्स नाउ की ये खबर है, जिस खबर में ये कहा जा रहा है कि मक्का में गाजा के लिए अगर प्रार्थना करने के लिए कोई जा रहा है और कुछ ऐसा प्रदर्शन कर रहा है तो सऊदी अरब उन्हें डिटेन कर रहा है। अब ये सवाल बहुत सारे खड़े हो जाते हैं इसके बाद कि आखिर सऊदी अरब क्यों ऐसा कर रहा है। पर सिर्फ इस एक पक्ष को नहीं देखिए, सऊदी अरब एक तरफ जहां ये कर रहा है, वहीं स्क्रीन पर एक दूसरा आर्टिकल देखिए, सऊदी अरब ने ऑयल प्रोडक्शन को कट कर दिया है। क्या 1973 की तरफ सऊदी अरब ले जाना चाह रहा है? और इन सब के बीच में कौन है विक्टोरिया कोट्स, जिन्होंने चाइना के ऊपर आरोप लगाया है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, क्या ये सब कुछ किया कराया चाइना का है और चाइना ने मिडिल ईस्ट को बर्बाद कर दिया है। इन्होंने भारत का भी नाम लिया है, भारत का नाम किस संदर्भ में लिया है, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, इस आर्टिकल में बहुत सारी बातें कही गई हैं और चाइना को लेकर बहुत सारे खुलासे भी किए गए हैं। और ये आर्टिकल लिखने वाली हैं कौन, तो आपको बता दें नाम है इनका विक्टोरिया कोट और ये अभी फिलहाल के लिए एक संस्था है, उस संस्था में ये वॉइस प्रेसिडेंट हैं। National security and foreign policy से related Catherine and Shelby Coulomb Davis Institute है, जिस पर ये वॉइस प्रेसिडेंट हैं। लेकिन इससे पहले ये डोनाल्ड ट्रंप की डिप्टी एनएसए रह चुकी हैं, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी को लेकर इस शख्स के पास एक अच्छा खासा अनुभव है। इन्होंने अपने आर्टिकल में क्या लिखा है तो आपको बता दें, इन्होंने अपने आर्टिकल में तीन पॉइंट दिए हैं और बाद में इन तीन पॉइंट को बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया है कि किस तरीके से ये सब कुछ जो हो रहा है, इस सब कुछ का सबसे बड़ा फ़ायदा चाइना को मिल सकता है। और इन्होंने कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया है कि क्या इन सब के पीछे चाइना है। आपको बता दें, पहली पॉइंट इन्होंने कहा है, ईरान के पास एक इरादा था इजराइल से भिड़ने का, और ये इरादा क्या था, तो ये इरादा था इजराइल और सऊदी अरब की डील को ख़त्म करना, बर्बाद करना। इसके बाद इन्होंने दूसरा पॉइंट रखा कि अगर इजराइल और सऊदी अरब की डील अच्छी हो जाती तो अमेरिका की सऊदी अरब के सिक्योरिटी पार्टनरशिप में एंट्री होती। और तीसरा इन्होंने कहा कि आज के समय में चाइना, रूस और ईरान एक तरफ दिख रहे हैं। अब इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें डिटेल में बताई और इन्होंने कहा कि जरा नोटिस करो, 2020 के बाद चाइना का जो पोर्ट है वो सऊदी अरब से बहुत ज़्यादा गिरा, क्योंकि सऊदी अरब सबसे बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर है क्रूड ऑयल का, तो ऐसे में चाइना एक दशमलव तीन तीन मिलियन बैरल पर डे मंगाता रहा। फिर उन्होंने कहा कि चाइना ईरान से तेल ज़्यादा मंगाता है। पहले तो ईरान से चोरी छुपे तेल मंगाता था, पर अब चाइना ने 2022 में खुलकर इस बात को कहना भी शुरू कर दिया। यानी कुल मिलाकर ये कहें तो ये कहना ये चाह रही हैं कि इस वक्त अगर ताइवान में हमला करना है चाइना को तो फिर ये सिचुएशन बहुत सही है और इस सिचुएशन को पैदा करने के लिए चाइना ईरान का साथ ले सकता है और ईरान हमास का साथ ले सकता है, जिसकी वजह से पूरा यहाँ का सीन, पूरे मिडिल ईस्ट का सीन गड़बड़ हो जाए। जो मिडिल ईस्ट शांति की तरफ जा रहा था, इजराइल के साथ मिडिल ईस्ट के ज़्यादातर देश शांति समझौता कर रहे थे। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, यहाँ पर इजरायली पीएम यूएन में दिखला रहे थे कि देखो हमारा जो है मिडिल ईस्ट के ज़्यादातर देशों के साथ अब दोस्ती भरा रिश्ता हो गया है। तो ये सारा कुछ डिस्टर्ब करने के लिए पूरा प्लान हो सकता है। मैं चाहती हूँ कि इस वीडियो को आप देखिए जो 22 सितंबर 2023 को प्राइम मिनिस्टर इजराइल के एड्रेस कर रहे थे यूएन में, जहां ये बड़े गर्व से दिखला रहे थे कि हमारे रिश्ते अब अरब देशों के साथ अच्छे हो रहे हैं। और अभी क्या हो रहा है, अभी इस सीन के बाद सबके साथ रिश्ते कुछ ना कुछ खट्टे जरूर हुए हैं। अब इन सब के बीच में क्या हो रहा है, एक खबर आ रही है और ये खबर क्या आ रही है कि सऊदी अरब मक्का में जाने वाले लोगों को खास तौर पर ध्यान दे रहा है। सऊदी अरब ने अपने तीर्थ स्थलों पर गाजा के लिए प्रार्थना करने वालों और फलस्तीन के लिए समर्थन दिखाने वालों पर सख्ती दिखाई है और इस कड़ी में कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है, ऐसा कहा जा रहा है। एक ब्रिटिश अभिनेता और प्रेजेंटर हैं इस्लाह अब्दुल रहमान, इनका कहना है कि फलस्तीनी कैफिये पहनने के कारण सैनिकों ने हिरासत में ले लिया और बाद में छोड़ा गया। पर सवाल उठता है कि सऊदी अरब ऐसा क्यों करेगा। स्क्रीन पर जैसे कि आपने ये आर्टिकल देखा, वैसे ही एक दूसरा आर्टिकल देखिए। सऊदी अरब ने प्रोडक्शन कट को जारी रख दिया है 2024 के लिए और ये सुनते ही शुक्रवार को तेल का दाम 4% बढ़ गया। कहने का अर्थ ये है कि सऊदी ऐसा नहीं है कि फलस्तीन के खिलाफ है या फिर इजराइल के समर्थन में है। इस वक्त सऊदी सिर्फ ये देख रहा है कि आने वाला विकास का रास्ता, डेवलपमेंट का रास्ता कौन सा है। दूसरी बड़ी चीज, सऊदी नहीं चाह रहा है कि उसके देश के अंदर कोई भी विवादित चीज को लेकर प्रदर्शन हो और उसके प्रशासन के लिए दिक्कतें पैदा। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो फिर भारत को लेकर भी इन्होंने एक बात कही है भारत को लेकर। इन्होंने कहा कि भारत जनसंख्या के मामले में पार कर चुका है चाइना को और भारत एक लोकतांत्रिक देश है, तो अमेरिका भारत के साथ आगे बढ़ना चाह रहा है मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में, प्रोडक्शन के क्षेत्र में, क्योंकि भारत और अमेरिका ये साझेदारी करते हैं तो लंबे समय तक भारत और अमेरिका को यहाँ पर फायदा होता रहेगा। आपको बता दें, एक और चीज़ बार-बार डिस्कस की जा रही है कि ये जो लड़ाई वगैरह हुआ है इसके बाद भारत मिडिल ईस्ट की रणनीति क्या बिगड़ गई है। तो लगता तो कुछ इस तरीके से है जैसे प्लान किया गया था बहुत अच्छे तरीके से ताकि मिडिल ईस्ट पूरी तरीके से निर्भर हो जाए चाइना के ऊपर, अमेरिका से दुश्मनी हो जाए, आईमैक प्रोजेक्ट रुक जाए। बहुत सारे ऐसे देश थे जिनको इस पूरे रिलेशन के बिगड़ने से फ़ायदा होने वाला था, जैसे कि ईरान को फ़ायदा होने वाला था, तुर्की को फ़ायदा होने वाला था। अब मैं था की बात क्यों कर रही हूँ तो आपको बता दूँ, इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जो रवैया दिख रहा है बड़े देशों का, यूएई या सऊदी अरब, ये इस वक्त अपने आप को बहुत ही बढ़िया से हैंडल कर रहे हैं और ये आगे का भविष्य देख रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि एक बार को सारी चीज़ें ख़त्म होने के बाद, शांति स्थापित होने के बाद आईमैक से लेकर हर प्रोजेक्ट को ये देश ज़रूर शुरू करेंगे। और सऊदी अरब यूएई ने ये संकेत देकर सारे किए कराए पर पानी फेर दिया है, अगर ये बात सच भी हो कि चाइना इनके पीछे है तो, जिसमें इन्होंने इजराइल से संबंध तोड़ने से मना कर दिया है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।